एक famous metaphysical poet John Donne ने एक बार कहा था no man is an island कि कोई भी इंसान अकेला नहीं है एंटायर ऑफ़ इटसेल्फ वो किसी ना किसी चीज़ से जुड़ा हुआ है। यानी कोई भी इंसान अगर ये सोचता है कि मैं तो ह्यूमैनिटी का हिस्सा ही नहीं हूँ, मैं तो कुछ अलग ही हूँ तो ऐसा नहीं है। मैं तो एक आइलैंड की तरह अकेला हूँ। तो उसी के लिए John Donne ने यहाँ पर लिखा है no man is an island कोई इंसान खुद को आइलैंड की तरह अकेला ना समझे, जैसे आइलैंड अपने आप में पूरा होता है एंटायर ऑफ़ इटसेल्फ जैसे आइलैंड अपने आप में पूरा होता है, वैसे अपने आप को पूरा ना समझे। क्योंकि every man is a piece of the continent कि हर इंसान जो खुद को आइलैंड समझ करके बैठा है, वो किसी ना किसी महाद्वीप का, यानी कॉन्टिनेंट का हिस्सा है। A part of the main किसी ना किसी मेन चीज़ का हिस्सा है। किसी बड़े परिवार का हिस्सा है, वो अकेला नहीं है। हर इंसान का एक मेटाफोरिकल लैंडमास होता है और उसी का वो छोटा सा हिस्सा होता है। आगे वो बोलते हैं if a clod be washed away by the sea clod का मतलब होता है एक छोटा सा हिस्सा, मिट्टी का छोटा सा हिस्सा। यूरोप की मिट्टी के छोटे से हिस्से को भी अगर समुद्र अपने साथ में बहा कर ले जाता है, यूरोप इज़ द लेस तो यूरोप कम होता है। As well as if a promontory were जैसे एक बड़े हिस्से को बहा कर ले जाता है, वैसे छोटे से छोटा हिस्सा भी यूरोप का हिस्सा ही है ना। अगर बड़े हिस्से को ले जा रहा है समुद्र बहा के तो छोटा हिस्सा भी तो यूरोप का हिस्सा ही है ना। यूरोप तो कम होता ही है। तो चीज़ छोटी हो या चीज़ बड़ी हो, फ़र्क नहीं पड़ता। हर चीज़ की अपने आप में वैल्यू है। As well as if a manor of thy friends or of thine own were ऐसा जैसे तुम्हारे दोस्त के घर में हो या तुम्हारे खुद के घर में हो, कोई अगर चला जाता है तो तुमको फ़र्क पड़ता है ना तो वैसे ही फ़र्क पड़ना चाहिए। हर इंसान ह्यूमैनिटी का हिस्सा है, वो ह्यूमैनिटी से अलग नहीं है। और इसलिए पॉइंट बोलते हैं एनी मैंस डेथ किसी भी इंसान की death diminish me affects me मुझे अफेक्ट करती है। किसी भी इंसान की डेथ मुझे अफेक्ट करती है because I am involve in mankind क्योंकि मैं मैनकाइंड ह्यूमैनिटी का हिस्सा हूँ। सो देयरफॉर तो इसलिए never send to know for whom the bell tolls यहाँ पे हुम द बेल टॉल्स का मतलब है दोस्तों सिक्सटीन सेंचुरी में जब ये पोएम लिखी गई थी, उस वक्त अगर किसी की डेथ होती थी तो एक बेल बजाई जाती थी। तो यहाँ पर पॉइंट बोलते हैं कि अगर वो बेल बजती तुमको सुनाई देना, यानी किसी की डेथ की बेल तुमको सुनाई देना तो ये जानने की कोशिश मत करो कि कौन मरा। It tolls for दी वो तुम्हारे लिए बज रही है। क्योंकि डेथ तो कहीं ना कहीं ह्यूमन की हुई है ना, ह्यूमन बीइंग की हुई है। तुम ह्यूमैनिटी से अलग तो हो नहीं, एक ह्यूमन कम हो गया। यहीं पर यह पोएम खत्म होती है दोस्तों। इस पोएम का मेन आइडिया ये है कि हर इंसान दूसरे इंसान से किसी ना किसी तरीके से कनेक्टेड है।
ये John Donne बहुत एजुकेटेड थे। इनको काफ़ी चीज़ों के बारे में नॉलेज थी। सिक्सटीन सेंचुरी में ये बात करते थे कि हर ह्यूमन बीइंग किसी दूसरे ह्यूमन बीइंग से किसी ना किसी तरीके से कनेक्टेड है। और डन ने बहुत ही अच्छी इमेज यूज़ करके इस पोएम को तैयार किया है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आई होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।